Hello students, welcome to zumaxaa classes. Today we are going to discuss about right to freedom, जो कि दिया है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के आर्टिकल 19 से 22 के बीच में। तो अभी तक अपन ने अपनी Polity की सीरीज में क्या देखा, तो मैंने आपको बताया था दो मेजर कंपोनेंट की रिक्वायरमेंट होती है भारत के शासन को चलाने के लिए, और उसका पहला मेजर कंपोनेंट पे अपन बात कर रहे हैं जो कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, अपनी होली बुक और अपना सुप्रीम डॉक्यूमेंट। अपन ने इस डॉक्यूमेंट को पढ़ना शुरू किए तो अपन ने देखे थे प्रेम्बल आता है, फिर पार्ट वन आता है, फिर पार्ट टू आता है, और अपन अभी चर्चा कर रहे हैं पार्ट थ्री की। तो अपन ने पिछले प्रीवियस लेक्चर में यदि आपने नहीं देखा तो जाके देख सकते हैं, जो जो मैंने बातें बताई वो मैं बता चुका हूं। तो अपन फंडामेंटल राइट्स के भी कौन से पार्ट में आ गए, थ्री में। Fundamental right constitution of India के पार्ट थ्री में दिया गया है और अपने लेक्चर का पार्ट थ्री आ चुका है, मतलब इसके पहले दो लेक्चर और आ चुके हैं फंडामेंटल राइट के, जो आप जाकर हमारे चैनल पर देख सकते हैं। तो चलिए आज का लेक्चर शुरू करते हैं। आपकी जो भी क्वेरी हो आप इस ईमेल आईडी में सेंड कर सकते हैं। ये हमारा इंस्टाग्राम है और ये हमारा telegram channel है, जरूर ज्वाइन कीजिएगा ताकि आपको हमारे अदर वीडियोस की लिंक प्राप्त हो सके। तो चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं राइट टू फ्रीडम, जो कि आर्टिकल 19 से 22 के बीच में है। तो आर्टिकल 19 में जो है प्रोटेक्शन ऑफ सिक्स राइट्स की बात की और आज अपन इसी आर्टिकल 19 को कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे क्योंकि ये बहुत बड़ा आर्टिकल है, इसमें छह राइट्स की बात हुई है, तो इसको एक लेक्चर में कंप्लीट करेंगे। बाकी बचे हुए लेक्चर को अप-, बाकी बचे हुए राइट्स को अपन अदर लेक्चर, अगले लेक्चर में कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ आप आर्टिकल ट्वेंटी भी देख सक-, ट्वेंटी भी देख सकते हैं, ट्वेंटी वन भी, ट्वेंटी वन ए जो है वो एजुकेशन से रिलेटेड है और ट्वेंटी टू जो है अगेंस्ट अरेस्ट एंड डिटेंशन है। इनके बारे में डिटेल में आगे चर्चा करेंगे। तो चलिए अब अभी अपन आर्टिकल 19 को देखने की कोशिश करते हैं। तो देखिए आर्टिकल 19 में क्या है, छह राइट्स की गारंटी दी गई है किसको, भारत के सिटीजन को। मैंने आपको बताया था प्रीवियस लेक्चर में भी, भारत में सिटीजन्स भी रहते हैं और नॉन सिटीजन्स भी रहते हैं। नॉन सिटीजन्स में फॉरेन, फॉरेन एलियंस भी होते हैं और एनिमी एलियंस भी होते हैं, तो वो सब मैं बता चुका हूँ। अभी अपन बात क्या कर रहे हैं, आपको मैंने बताया था पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस, तीस, ये जो आर्टिकल है सिर्फ भारत के सिटीजन्स को अवेलेबल है। तो आर्टिकल 19 किसको मिला हुआ है ये आपको ध्यान रखना है, सिर्फ भारत के सिटीजन्स को अवेलेबल है। दूसरा आपको ये याद रखना है कि जब कॉन्स्टिट्यूशन बना था तो आर्टिकल 19 में क्या थे, सात राइट थे, तो एक राइट जो है वो कम हो गया है, छह बचे हैं, एक राइट कौन सा कम हो गया है, तो फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट 1978 के द्वारा जो अपना आर्टिकल था राइट टू प्रॉपर्टी उसको हटा दिया गया और उसको कहाँ शामिल कर लिया गया, उसको एक लीगल राइट बनाया है जो कि आर्टिकल थ्री हंड्रेड ए में शामिल कर दिया गया है। आपको ये ध्यान रखना है। फिर उसके बाद आपको ये याद रखना है कि जो आर्टिकल 19 में आपको राइट मिले हैं वो स्टेट के अगेंस्ट मिले हैं, ना कि प्राइवेट इंडिविजुअल्स के। स्टेट मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और प्राइवेट इंडिविजुअल मतलब जो सरकार में नहीं है, मतलब मान लीजिए कोई और कंपनी है या कोई व्यक्ति है जो प्राइवेट है तो उसके विरुद्ध नहीं मिले, आपको सिर्फ स्टेट के विरुद्ध मिले, और Polity में स्टेट का मतलब होता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। फिर आपको ये ध्यान रखना है कि ये जो है एलियंस को नहीं है, मैंने जैसा बता दिया सिर्फ सिटीजन्स ऑफ इंडिया को है, ये लीगल कॉर्पोरेशंस को भी अवेलेबल नहीं है। तो UPSC यहां से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किनको अवेलेबल और किनको अवेलेबल नहीं है। लेकिन देखिए अब क्या इनमें जो राइट दिए गए हैं उनमें कुछ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन भी लगाए जा सकते हैं। क्या होते हैं रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन, अभी अपन आगे बात करते हैं, अभी आगे आपको डिटेल में सब समझ में आएगा। और जो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगाए जाएंगे वो इसी आर्टिकल 19 में भी दिए गए हैं। मतलब आर्टिकल 19 ये भी बताता है कि आपको क्या राइट है, और आर्टिकल 19 ये भी बताता है कि वो जो राइट है उन पे कब रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगाए जा सकते हैं, कब उनको रोका जा सकता है। तो आइए डिस्कस करने की कोशिश करते हैं, या आप हिंदी में भी देख सकते हैं। तो चलिए अब अब स्टार्ट करते हैं कि कौन कौन से छह राइट हैं। तो देखिए सबसे पहला राइट है freedom of speech and expression. अगला कौन सा राइट है, ये फर्स्ट हो जाएगा 19 का, ये पहला राइट हो गया। दूसरा राइट कौन सा हो जाएगा, असेंबली, असेंबल पीस, पीसे, पीसेबली या पीसफुली एंड विदाउट आर्म्स, ये ध्यान रखना है। फिर तीसरा हो जाएगा एसोसिएशन और यूनियन और कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाने की स्वतंत्रता। फिर भारत में कहीं भी आने जाने की, मतलब भारत की टेरिटरी के अंदर कहीं भी फ्रीली घूमने की स्वतंत्रता। फिर कहीं भी रहने की, मतलब भारत के किसी भी एरिया में जाके, मान लीजिए आप यूपी में रहते हैं तो आप साउथ में जाके अपना घर खरीद के रह सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, भारत के संविधान में दिया गया है। फिर आप कोई भी प्रोफेशन कर सकते हैं, कोई भी ऑक्यूपेशन कर सकते हैं, कोई भी ट्रेड कर सकते हैं, कोई भी बिजनेस कर सकते हैं। आइए तो इनको एक एक को डिटेल में पढ़ने की कोशिश करते हैं, यहाँ आप हिंदी में भी देख सकते हैं। तो देखिए आर्टिकल 19 में सबसे पहली स्वतंत्रता आपको ये दी गई है कि freedom of speech and expression. देखिए आपको मैंने जैसे शुरू में भी बताया था, सैलेंट फीचर्स में भी बताया था और बार-बार बताया है कि, कि भारत क्या एक डेमोक्रेटिक कंट्री है। डेमोक्रेटिक कंट्री मतलब लोकतंत्र है भारत में। लोकतंत्र का मतलब होता है कि असहमति जो होती है वो लोकतंत्र में व्यक्त की जा सकती है। असहमति का क्या मतलब होता है, जैसे for example government of India कोई योजना लेके आई, मान लीजिए एक्स वाई जेड योजना लाई और आपको वो योजना पसंद नहीं आई, तो आप अपने फेसबुक से, ट्विटर से जाके सरकार की आलोचना कर सकते हैं। वहीं आपको यदि सरकार की योजना पसंद आई तो आप अपने ट्विटर से और अपने अन्य माध्यम से क्या करते हैं, सरकार की क्या कर सकते हैं, सराहना कर सकते हैं। जैसे मीडिया भी सरकार की योजना की आलोचना करती, सराहना करती है, तो जो योजना की आप जो सराहना कर रहे हैं, जो आलोचना कर रहे हैं, वो क्या है, आपके freedom of speech and expression है। मतलब आप अपनी फ्री, आप अपने बोलने में स्वतंत्र है, आप अपने एक्सप्रेशन को व्यक्त करने में स्वतंत्र है, लिख, लिखने के लिख, लिखित में आप दे सकते हैं, आप बोल के दे सकते हैं, आप संकेत के माध्यम से कर सकते हैं। तो ये freedom of speech and expression में शामिल किया गया है। लेकिन आपको ऐसा कुछ भी नहीं करना है कि आप फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि आपको दिया गया कि आप कुछ भी बोल सकते हैं, तो आप गाली देने लगे या किसी की डिसरिस्पेक्ट करने लगे या किसी पे झूठे इल्जाम लगाने लगे, तो ये सारी चीजें करेंगे तो उस केस में आपके ऊपर रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगाए जाएंगे। बोला जाता है ना कि स्वतंत्रता वहां तक अच्छी है जहां तक दूसरों की स्वतंत्रता का वो हनन ना करे। तो याद रखना रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन कहां लगेगा, जब आप देश की अखंडता, एकता को क्या पहुंचाएंगे, हानि पहुंचाएंगे। तो अब आप इसको, मेरा I hope आपको समझ आ गया होगा। तो देखिए इसमें लिखा हुआ है स्पीच एंड एक्सप्रेशन में काई काई की फ्रीडम है, UPSC इससे क्वेश्चन पूछ सकता है। आपको कमर्शियल एडवर्स, एडवर्टाइजमेंट की स्वतंत्रता है, राइट अगेंस्ट बंद called by a political party, तो बंद कर सकते हैं, ये वाला राइट दिया है पॉलिटिकल पार्टी। जैसे आपने देखा देश में जो बहुत सारे राजनीतिक दल है वो कभी-कभी बंद का आयोजन करते हैं, तो वो आप कर सकते हैं, वो इसी आर्टिकल के तहत होता है। फ्रीडम ऑफ साइलेंस है, देखिए freedom of speech and expression में आप कुछ भी बोल सकते हैं, कुछ भी मतलब नियम कानून में रह के आप आलोचना कर सकते हैं, अपनी असहमति व्यक्त कर सकते हैं। लेकिन यदि आप किसी चीज पे नहीं बोल रहे हैं, चुप रह रहे हैं, फ्रीडम ऑफ साइलेंस है, तो वो भी एक तरीके का क्या है, स्पीच एंड एक्सप्रेशन है। सिर्फ बोलना स्पीच एंड एक्सप्रेशन नहीं होता, शांत रहना भी क्या है, स्पीच एंड एक्सप्रेशन है। तो नाइनटीन वन ए में ये जो है आर्टिकल नाइनटीन वन ए पे अपन बात कर रहे हैं। लेकिन ये देखिए इस पे क्वेश्चन बनाया जा सकता है कि इसके अंतर्गत स्ट्राइक को शामिल नहीं किया जाता। तो याद रखना नाइनटीन वन ए में 19 में राइट टू फ्रीडम में स्ट्राइक, राइट टू स्ट्राइक नहीं शामिल है। आपसे UPSC क्वेश्चन पूछ सकता है, यहाँ आप हिंदी में भी देख सकते हैं। अब अपन बात करते हैं आगे की किन किन आधार पर रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगाए जा सकते हैं। तो जैसे मैंने बोला आपको दूसरे की रिस्पेक्ट नहीं करनी, उसके ऊपर कोई भी मतलब आप किसी को, आपके स्पीच एंड एक्सप्रेशन है तो आप किसी को ये नहीं बोल सकते कि किसी के ऊपर झूठे इल्जाम नहीं लगा सकते, नहीं तो वो आपके ऊपर मानहानि का केस कर देगा, जैसे डिफेमेशन कहा जाता है। आप कोई दंगे वंगे नहीं भड़का सकते, कोई ऑफेंस नहीं भड़का सकते, आप भारत की एकता अखंडता को हानि नहीं पहुंचा सकते, सिक्योरिटी ऑफ स्टेट को नहीं बिगाड़ सकते। मतलब ऐसी कोई भी चीज नहीं बोलनी है कि आप मान लीजिए अपने इंडिया के जो रशिया के साथ रिलेशन है, आपने कुछ ऐसा बोल दिया कि उनके इंडिया के रशिया के साथ रिलेशन बिगड़ गए, तो यहाँ आप रीड कर सकते, वो भी आप नहीं कर सकते। कोई आप पब्लिक ऑर्डर को खराब नहीं कर सकते, मॉरलिटी इसके अंदर रहते हुए काम करना, मॉरलिटी के बाहर नहीं जा सकते, और कोर्ट की मानहानि नहीं, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट नहीं तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में आगे अपन पढ़ेंगे सुप्रीम कोर्ट वाले चैप्टर में, उसमें आपको पनिशेबल दंड भी, पनिशेबल सॉरी आर्थिक दंड भी मिलता है और पनिशेबल भी मिलता है, मतलब आपको जेल भी हो सकती है। तो आपको चीज, ये चीज ध्यान रखना है। तो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन से क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं। तो इस तरीके से अपना नाइनटीन वन ए कंप्लीट हो गया। अब अपन नाइनटीन वन बी पे बात करते हैं, या हिंदी में भी आप देख सकते हैं। तो देखिए नाइनटीन वन बी मतलब सेकंड जो छह राइट है उनमें पहला कंप्लीट हो गया कि आपको इस freedom of speech and expression है। दूसरे की बात क्या हुई, देखिए अब मैं आपको इसको याद करने का तरीका भी बता सकता हूं। जैसे आपको freedom of speech and expression है तो आपको बोलने की आजादी है, आप बोलेंगे कहां, जब आप असेंबल होंगे पीसफुली और विदाउट आर्म्स। देखिए तो ये आर्टिकल क्या बोलता है कि आप कोई भी कहीं भी जाके स्टे फॉर एग्जाम्पल किसी भी कोई भी असेंबली को क्या कर सकते हैं, कोई भी सभा को आयोजित कर सकते हैं, लेकिन पीसफुली करना है और बिना आर्म के, कोई भी हथियार वगैरह नहीं रखना है। तो यहाँ पे देख लीजिए इसमें कौन कौन से राइट आते हैं, जैसे आप पब्लिक मीटिंग कर सकते हैं, है ना, कुछ भी कोई भी चीजें कर सकते हैं पब्लिक लैंड में, लेकिन नियम काने का, कायदे कानून के अंदर रह सकते रहकर आप कोई, कोई भी इट डज नॉट, मतलब आप किसी तरीके की हिंसा करेंगे तो वो इसके अंतर्गत नहीं आता है, है ना। रिचुअस असेंबलीज भी इसके अंदर नहीं आती, डिसऑर्डरली भी इसके अंदर नहीं आता है। तो क्या आता और क्या नहीं आता आपको इसको जरूर रीड कर लेना है। तो ये बस ये आर्टिकल इस बारे में बात करता है कि यदि आपको पीसफुली कोई असेंबली करनी, कोई सभा करनी है, कोई मतलब आयोजन करना है तो आप कर सकते हैं, लेकिन पीसफुली कर सकते हैं, बिना हथियारों के कर सकते हैं। लेकिन उस पर भी रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन है, जैसा मैंने आपको बोला। नहीं तो मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल कोई सभा हुई, उसमें हिंसा हो गई, गोली चल गई या किसी की हत्या हो गई, तो इस टाइप की चीजों को अलाउ नहीं किया गया। और कोई ऐसी सभा ना हो रही होगी जो भारत की एकता और अखंडता को हानि पहुंचाती हो, भारत को तोड़ने की बात करती हो, कोई बाहर के जो अपराधी तत्व है वो भारत में कोई ना कोई सभा करवा रहे हो, आयोजित करवा रहे हो, तो वो सब sovereignty and integrity of India और public order including maintenance of traffic in area, मतलब आप ऐसे भी आयोजन नहीं कर सकते। मान लीजिए कि जहां से बहुत ज्यादा रोड चलती है, व्हीकल्स आते जाते, आपने वहां सभा कर दी तो वहां पे क्या हो गया, कहीं ना कहीं ट्रैफिक फंस गया या लोगों को क्या होने लगा, कोई ना कोई दिक्कत आने लगी, तो इस टाइप की चीजें नहीं की जा सकती, तो आपको ध्यान रखना है। इसी तरीके से जैसे मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल कभी क्या होता है 144 धारा लगती है, आपको मालूम है मजिस्ट्रेट लगाते हैं 144 धारा, है ना? कभी कभी दंगे हो जाते तो 144 धारा लगती है, इस बारे में अपन आगे और डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो आप वहाँ पे ये नहीं बोल सकते कि हमारा राइट है कि assemble peacefully and without arms. वहाँ 144 यदि धारा लगेगी और मजिस्ट्रेट चाहे तो वो आपको क्या कर सकते हैं, आयोजन करने से रोक सकते हैं। और इसी तरीके से आपको ये आर्टिकल भी, ये सेक्शन भी रीड कर लेना है कि इन सब आधार पर रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगाया जाता है। यहाँ आप हिंदी में भी देख सकते हैं। अब अपन बात करते हैं फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन। देखिए तो सबसे पहले अपन ने क्या बात करी, freedom of speech and expression. आप बोलोगे कहाँ जाके, जहाँ पे आप असेंबल होगे पीसफुली विदाउट आर्म्स, तो वो दूसरा हो गया। अब अपन तीसरे पे बात कर रहे हैं फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन। तो जब आपने बोला, जब आपने सभा करी, तो अब आप, आप सब क्या बना रहे हो, आप एक जैसे लोग मिल गए हो। अब आप कहीं ना कहीं क्या बनाने की कोशिश कर रहे हो, एक एसोसिएशन बनाने की कोशिश कर रहे हो। तो एसोसिएशन बनाने का अधिकार काय में दिया है, नाइनटीन वन सी में दिया है। यहाँ आप देख सकते हैं नाइनटी सेवंथ अमेंडमेंट 2011 के द्वारा कहीं ना कहीं आपको ये ध्यान रखना है कि जो फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन है, इसमें फ्रीडम ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटी भी जोड़ा गया है। कोऑपरेटिव सोसाइटी क्या होता है, तो आगे अपन डिटेल में डिस्कस करेंगे, एक टॉपिक है कोऑपरेटिव सोसाइटी। अभी आप इतना ध्यान रखिए, एक जैसे लोगों का समूह होता है जो कि एक दूसरे की मदद करने के माध्यम से अपना कल्याण करने की कोशिश करते हैं। तो आपको यहाँ याद रखना है कि तीसरा क्या बोलता है, आप एसोसिएशन बना सकते हो, यूनियन बना सकते हो और कोऑपरेटिव सोसाइटी बना सकते हो। एसोसिएशन यूनियन क्या होता है, जैसे आपने देखे ट्रेड यूनियंस होते हैं बहुत सारे, यहाँ पे आप देख लीजिए, पढ़ लीजिए कि आप क्या पॉलिटिकल पार्टीज बना सकते हैं, कंपनी बना सकते हैं, पार्टनरशिप फर्म, सोसाइटी, क्लब्स और कुछ भी बना सकते हैं आप, जो ये चीजें यहाँ पे दी गई हैं। और ये सारी चीजें आपको नहीं बनाना तो आप नहीं भी बना सकते हैं, मतलब ये आर्टिकल बनाने की भी आजादी देता है और नहीं बनाना चाहते तो नहीं बनाने की भी आजादी देता है। और कहीं ना कहीं ये आर्टिकल ये बोलता है कि यदि कोई ने ग्रुप बनाया तो उसमें आप शामिल हो सकते हो, इसकी भी आजादी है, और आपको शामिल नहीं होना तो कोई आपके ऊपर दबाव भी नहीं डाल सकता कि आपको इस ग्रुप में शामिल होना ही है। तो आपको ये रीड जरूर कर लेना है। अब इसी तरीके से मैंने बता दिया राइट टू स्ट्राइक एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट नहीं है, वो इंडस्ट्री के जो लॉ होते हैं उनके माध्यम से क्या होता है, रेगुलेट होता है। तो ये ध्यान रखना है आपको, ये UPSC क्वेश्चन बना सकता है, राइट टू स्ट्राइक एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है कि नहीं है। फिर आपको देख लीजिए नेगेटिव राइट भी देता है कि आप एसोसिएशन बना भी सकते हैं, और नेगेटिव का मतलब होता है आप एसोसिएशन नहीं भी बना सकते हैं, आप एसोसिएशन ज्वाइन भी कर सकते हैं और नहीं भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो आपको इसको रीड जरूर कर लेना है, यहाँ आप हिंदी में भी देख सकते हैं। अब अपन बात करते हैं इसमें रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन, वही सारे आधार है, sovereignty and integrity of India, public order नहीं बिगड़ना चाहिए। पब्लिक ऑर्डर नहीं बिगड़ना चाहिए मतलब जो समाज में चल रहा है, मतलब जैसे चल रहा है, कार्य चल रहा है, उनके ऊपर कहीं उनके बीच में कोई बाधा नहीं आनी चाहिए, जबरदस्ती किसी की आज़ादी क्या होना चाहिए, हनन नहीं होना चाहिए, मॉरलिटी में रह के काम करना है, एथिक्स में रह के बात करना है, उसके बाहर नहीं जाना है, आपको ये ध्यान रखना है। या हिंदी में भी देख सकते हैं। अब अपन बात करते हैं वन, देखिए मैंने पहला आपको छह राइट्स बताए थे, उन्नीस पढ़ रहे हैं जिसमें छह राइट की स्वतंत्रता दी गई है। पहला था क्या, बोलने की स्वतंत्रता, दूसरा क्या था, कहाँ बोलेंगे जब आप असेंबल होंगे पीसफुली, तीसरा क्या था, जहाँ आप असेंबल होंगे पीसफुली, आप लोग सब मिलके एक जैसे लोग हैं तो कोई एसोसिएशन बनाएँगे, और चौथा क्या है, पूरे भारत में कहीं भी आए जा, आने जाने की स्वतंत्रता है। तो भारत की जो टेरिटरी है, फॉर एग्जाम्पल यूपी है, एमपी है, राजस्थान है, साउथ है, कहीं भी नॉर्थ ईस्ट है, आप कहीं भी आ जा सकते हैं, भारत में ही आजादी है। तो इसके अंदर देखिए दो टाइप के आर्टिकल शामिल होते हैं। एक होता है right to move inside the country, तो इनसाइड द कंट्री की बात कौन करता है, आर्टिकल 19 करता है। लेकिन आप यहां से अमेरिका जाना चाहते हैं, आप यहाँ से फ्रांस जाना चाहते हैं, वहाँ से वापस आना चाहते हैं, वो किस आर्टिकल में? वो आर्टिकल 21 में है। तो आउटसाइड कंट्री जाना है तो आर्टिकल 1 में आपका राइट, और इनसाइड कंट्री के अंदर ही घूमना है तो वो आर्टिकल 19 में दिया गया। और आप सोचिए भारत में आप अंदर मान लीजिए यूपी के, आप यूपी के रहने वाले हैं और आप जाके कहीं तमिलनाडु में बस जाते हैं, वहाँ पे रहना चाहते हैं, वहाँ पे घर खरीदना चाहते हैं, वहाँ पे रहना चाहते हैं, वहाँ पे घूमना चाहते हैं, तो आपको कोई रोक टोक नहीं है। ये किस लिए? तो आप इसके पीछे का यदि मोटिव, मोटिव जानेंगे, सॉरी मोटिव जानेंगे तो इसमें कहीं ना कहीं भारत की यूनिटी, इंटीग्रिटी और अखंडता को बढ़ावा देने वाली बात है। कहीं ना कहीं इससे भाईचारा बढ़ता है, क्योंकि कहीं ना कहीं अपन लोगों ने स्टेट के आधार पर एक दूसरे को रोका नहीं कि आप उस स्टेट के तो रुक जाइए, इस स्टेट के तो रुक जाइए, नहीं। अमेरिका में आपने देखा डुअल सिटीजनशिप होती है, वहां एक स्टेट का आदमी यदि दूसरी स्टेट जाता है तो उसको क्या होता है, वहां की अलग अलग स्टेट की अलग अलग सिटीजनशिप होती है, लेकिन भारत में सिंगल सिटीजनशिप होती है, पूरे भारत के नागरिक भारत के किसी भी क्षेत्र में आ जा सकते हैं। तो ये किस लिए प्रमोट करने के लिए नेशनल फीलिंग और अपन को कहीं ना फ्रेटर्निटी, इंटीग्रिटी, सबको बढ़ावा देने के लिए आपको इसको रीड जरूर कर लेना है, या हिंदी में भी देख सकते हैं। अब अपन बात करते हैं इस पे भी रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन। देखिए आप फॉर एग्जांपल ये भारत है, भारत में आपको मालूम है अंडमान निकोबार है, वहां पे बहुत सारी ट्राइब रहती है, तो आप भारत से वहां नहीं जा सकते, बस वहां जाने से आपको रोकेंगे, मतलब जहां स्पेशल कंडीशन होगी वहां रोका जाएगा। क्यों? क्योंकि आपको मालूम है जो शेड्यूल्ड ट्राइब है इनका रहन सहन अलग होता है, इनकी संस्कृति अलग होती है, इनका कल्चर अलग होता है, इनकी जमीनें वगैरह रहती है, इनको लगता है कि आप वहां पर जाएंगे या अभी ये इतने समाज की मुख्यधारा में नहीं जुड़ पाए, तो यदि आप उनके यहाँ जाके रहते या वहां पर जाते तो कहीं ना कहीं क्या होता है, हिंसा होने के चांसेस होते हैं, उनके अधिकारों को छीनने की बात होती, तो इन आधार पर कहीं ना कहीं इनको, इनकी संस्कृति को बचाने के लिए प्रावधान किया गया है। और जनरल पब्लिक के इंटरेस्ट में भी आप कोई ऐसा काम नहीं कर सकते जो उनको हानि पहुंचाए, तो आपको ये ध्यान रखना है। यहाँ पे हिंदी में भी देख सकते हैं। अब बात करते हैं पांचवें राइट की। तो देखिए छह राइट है उन्नीस में, अपन ने चार की बात कर ली, अब पांचवें की बात कर रहे हैं। अब देखिए आप पूरे देश में कहीं भी जा, आ जा सकते हैं, घूम सकते हैं, एकता अखंडता बढ़ रही है, तो आप किसी भी देश में आ जा, जब अपने भारत के अंदर कहीं भी आ जा सकते हैं तो कहीं भी रह भी सकते हैं। यदि मान लीजिए आप तमिलनाडु गए, आपको वो पसंद है, आप वहां घर खरीद के रह सकते हैं और वहां आपको कोई नहीं रोकेगा क्योंकि अपने यहाँ सिंगल सिटीजनशिप है। तो वही बात करता है रेसिडेंस की कि आप right to reside and settle in any part of the territory of the country. अब इसके अंदर भी दो चीजें, in any part of the country और सेटल इन एनी पार्ट, मतलब रिसाइड मतलब रह सकते हैं और सेटल भी हो सकते हैं। रहने और सेटल होने में फर्क है। रहना मतलब आप कुछ साल के लिए गए और वापस आ गए, सेटल मतलब आप अब जीवन वहीं रहेंगे। तो दोनों कर सकते हैं, भारत के किसी भी क्षेत्र में रह सकते हैं। ऐसा क्यों किया गया होगा? मैंने पिछले आर्टिकल में बताया, भाईचारा बढ़ाने के लिए, एकता अखंडता बढ़ाने के लिए, देश में एक दूसरे में क्या हो, कहीं ना कहीं अपने भारत को लेकर क्या हो, एक, एक, एक तरीके से अपन यूनाइट हो, तो उस चीजों को बढ़ावा देना है। और इस पे भी युक्तियुक्त निर्बंधन है। युक्तियुक्त निर्बंधन मतलब इंग्लिश में रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन, वही कि आप ट्राइब के क्या है, उनके डिस्टिंक्ट कल्चर होते हैं, उनके अपने ट्रेडिशनल वोकेशन होते हैं, प्रॉपर्टीज होती है, उन सब आधार पर आपको रोका जा सकता है कि आप उनके घर में घुस के, मतलब उनके घर पे नहीं, उनके यहाँ जाके उनके कल्चर को नहीं खराब कर सकते, वहां जमीन नहीं ले सकते, क्योंकि कहीं ना कहीं भारत क्या कर रहा है, उनको मुख्य धारा में लाना चाहता है। अभी वो इतने प्रोग्रेसिव नहीं हो पाए तो उनको अभी आगे बढ़ाना है, तो इस आधार पर आपको युक्तियुक्त निर्बंधन लगाया जा सकता है।
यहाँ आप हिंदी में भी देख सकते हैं। अब अपन बात करते हैं लास्ट लास्ट राइट की। तो छह राइट थे उन्नीस में, छठवें में अपन आ गए। तो देखिए पहला क्या था, आप जो बोलना चाहे बोल सकते हैं, लेकिन नियम कायदे कानून में रह के, उसके भी रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन है, भारत के खिलाफ नहीं बोल सकते या किसी और चीज पे। फिर उसके बाद आप जब बोलेंगे तो पीसफुल असेंबली होगी, लेकिन उसमें क्या होना चाहिए, आर्म्स नहीं होना चाहिए। फिर आप क्या करेंगे, जब एक जैसे लोग मिले तो एसोसिएशन बनाएंगे। फिर उस एसोसिएशन में क्या होगा, कहीं ना कहीं आप एसोसिएशन बना लिया तो आप भारत के किसी भी क्षेत्र में आ जा सकते हैं, रह सकते हैं, कहीं भी घर खरीद सकते हैं। और लास्ट बचता है कि भारत के आप किसी भी क्षेत्र में जाके व्यापार कर सकते हैं, ट्रेड कर सकते हैं, बिजनेस कर सकते हैं और कोई भी ऑक्यूपेशन ग्रहण कर सकते हैं। तो आप यहां देखिए right to practice any profession, profession मतलब कोई भी चीज, कोई भी प्रोफेशन आपको करना है तो आप उसको क्या कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं। कोई भी ऑक्यूपेशन को धारण कर सकते हैं, ट्रेड कर सकते हैं, बिजनेस कर सकते हैं। ट्रेड और बिजनेस में एक छोटा सा फर्क होता है। एक में क्या होता है, एक जगह से दूसरी जगह मूवमेंट होता है, है ना, सामान खरीदा बेचा जाता है, और एक में क्या होता है, उसी जगह पर रह के कहीं ना कहीं अपन वस्तु या सामान या सेवा को बेचा जाता है। और प्रैक्टिस ऑक्यूपेशन मतलब कोई भी आप पोस्ट धारण कर सकते हैं, प्रोफेशन मतलब आप किसी भी काम को कर सकते हैं। ये यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि कोई भी काम कर सकते हैं, यहाँ पे आप रीड करेंगे आपको समझ आ जाएगा। लेकिन इसके भी युक्त युक्त निर्बंधन है, रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन है, मतलब आप वो काम नहीं करें जो इमोरल हो, जैसे आप ट्रैफिकिंग इन वुमेन और चिल्ड्रन नहीं कर सकते, कोई डेंजरस काम नहीं कर सकते, ड्रग्स की सप्लाई नहीं कर सकते, एक्सप्लोजिव को यूज नहीं कर सकते। इसी तरीके से फॉर एग्जाम्पल यदि मान लीजिए किसी आदमी एमबी डॉक्टर बनने के लिए एमबीबीएस चाहिए, लेकिन मान लीजिए कोई व्यक्ति एमबीबीएस नहीं है और वो बोलता है कि मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ, क्लिनिक खोल लूंगा, तो लेकिन ऐसा नहीं कर सकते। जिस चीज में स्पेशलाइजेशन चाहिए वहां पे स्पेशलाइजेशन जरूरी है। तो ये सब चीजें रोकी जाती है, बाकी जो चीजें सबके लिए खुली है वो आप कर सकते हैं, वो ऑक्यूपेशन अपन धारण कर सकते हैं। तो आप इसको जरूर रीड कर लीजिएगा, यहाँ हिंदी में भी दिया है। तो इस तरीके से अपना जो है आर्टिकल 19 कंप्लीट होते हैं, छह के छह राइट। अब कुछ केसेस पे बात कर लेते हैं और बचे हुए केसेस पे अपन डिटेल में डिस्कस कर लेंगे एक अलग से लेक्चर में। तो देखिए जैसे राइट टू इंटरनेट एक्सेस है, देखिए जैसे मैंने आपको बताया था कि अपना जो संविधान है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है, उसको प्रासंगिक बनाए रखने के लिए उसमें समय समय पर क्या किए जाते हैं, रिलेवेंट चेंजेस किए जाते हैं। और सुप्रीम कोर्ट भी क्या होता है, कई बात के माध्यम से, कई केस के माध्यम से क्या करता है, अपने संविधान की इंटरप्रिटेशन करता है और उसमें नई नई चीजों को धारण करने की कोशिश करता है, शामिल करने की, क्योंकि समय क्या है, धीरे धीरे क्या है, आगे बढ़ रहा है, मॉडर्न हो रहा है, तो कुछ राइट को शामिल करना जरूरी है। तो जैसे वो सुप्रीम कोर्ट ने ही व्याख्या की है कि जो राइट टू इंटरनेट एक्सेस है वो कहीं ना कहीं आर्टिकल 19 के अंतर्गत आएगा। तो आपको इसको रीड करने लगा आपको समझ आ जाएगा। इसी तरीके से आप देखेंगे जम्मू कश्मीर में आए दिन क्या होता था, कोई ना कोई धारा लगने के कारण वहां पे इंटरनेट शट डाउन हो जाता था। तो उसी में गुलाम नबी आजाद केस हुआ था, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि जैसे right to freedom of speech and expression है, जो ना, जो एक्सप्रेशन है जो आर्टिकल 19 वन ए में है, वो कहीं ना कहीं इस बात का भी अधिकार देता है कि इंटरनेट जो है वो सबके लिए होना चाहिए। उसका जो शट डाउन किया जा रहा है बार बार वो वायलेटिव ऑफ है आर्टिकल 19 वन ए। तो आप इसको रीड करेंगे तो आपको समझ आएगा। तो इस तरीके से जो है अपना आज का लेक्चर कंप्लीट होता है। आगे अपन आर्टिकल 20, 21, 22 पे बात करेंगे। तो चलिए क्विक रिवीजन कर लेते हैं। देखिए तो कैसे याद रखेंगे आप। सबसे पहले मैंने आपको बोला आपको बोलने की आजादी है, कब बोलोगे, जब पीसफुली असेंबल होगे, दो आर्टिकल हो गए। फिर पीसफुली असेंबल होगे तो क्या करोगे, कहीं ना कहीं एसोसिएशन बनाओगे तो अब कौन सा हो गया, तीसरा राइट हो गया। एसोसिएशन बनाओगे, अब मान लीजिए भारत के आप किसी भी क्षेत्र में जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं, वो आर्टिकल फोर हो गया है, मतलब आर्टिकल फोर सॉरी nineteen one D हो गया, वो कहीं ना कहीं नाइनटीन में जो छह राइट दिए उसका चौथा वाला हो गया। आप कहीं भी घूम सकते हो, फिर उसके बाद वहां पे आप बसना चाहो तो बस सकते हो, वो पांचवा हो गया। और छठा क्या था, छठा ये था कि आप यदि बस गए तो वहां ट्रेड कर सकते हो, ऑक्यूपेशन कर सकते हो, प्रोफेशन कर सकते हो, कोई भी, लेकिन हर चीज पे रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन था जिसको आपको ध्यान रखना है, जिससे UPSC क्वेश्चन बना लेता है। एक्सेप्शन से क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना ज्यादा होती है और आपको मेंस आंसर राइटिंग में सारे आर्टिकल यूज करने हैं। जैसे फॉर एग्जांपल कभी आएगा मीडिया की स्वतंत्रता या मीडिया की जो कहीं ना कहीं फ्रीडम दी गई है वो किस में दी गई, तो वो आर्टिकल नाइनटीन वन ए में दी गई है। तो इस तरीके के आर्टिकल्स को आपको यूज करना है और नाइनटीन वन ए कहीं ना कहीं लोकतंत्र को भी क्या करता है, सशक्त करता है। तो ये सारी चीजें ध्यान रखनी है। Thank you, thanks for watching. Lecture पसंद आया तो ज्यादा से ज्यादा लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।